फ्रेंड्स, आजकल शादियों का सीज़न चल रहा है तो अक्सर जब दुल्हन जाती है अपनी ससुराल तो छुआ खवाई का रस्म, यानी जब बहू को खाना छूने को कहा जाता है या तो जब बहू उतरती है तो उसे इस तरह की दलभरी पूड़ी बना के खिलाई जाती है और या छुआ जाता है। और अब जब बहू को खाना बनाने के लिए भी कहा जाता है तो उसे दाल बड़ी पूड़ी और रसियाव, ये यूपी का प्रसिद्ध खाना है और इसे ज़रूर बनाना पड़ेगा। जब आप पकवान वगैरह भलो कोई भी बनाएं, पर इस तरह की दाल भरी पूड़ी बनानी आपको होगी। तो आपको नहीं आता है तो फ्रेंड, मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको उसके बनाने का तरीका बताऊंगी। इसके साथ आप सब्जी कोई भी बना सकते हैं, परवल, आलू मटर, मशरूम, पालक पनीर, कुछ भी। हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कुक विद Sneha पर आपका स्वागत है। आज हम आपको पूड़ी बनाते पूड़ी बनाने के लिए हमने कास्ट आयरन का पैन लिया है, जिसमें मैंने सोक्ड दाल को फ्राई किया है जीरा और तेल डालकर, और थोड़ा सा दाल के अंदर मसाले डाल दिए हैं और सिनेमन पाउडर, आधा चम्मच सिनेमन पाउडर, नमक और थोड़े से मसाले और हल्दी डाल दिए, जिससे इसका जायका अच्छा हो जाए। पर थोड़ा सा टेस्ट बनाने के लिए इसमें हमें चेंज भी लाना है, तो हम इसके अंदर नारियल डालेंगे। दाल में थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि कास्ट आयरन का बर्तन है। अगर आप प्रेशर कुकर में भी इस दाल को बॉईल कर रहे हैं तो थोड़ा सा पानी ज़रूर डाल दीजिएगा। और हम कच्चे नारियल डाल देते हैं तो ये हमारा जो पेस्ट है इसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाएगा। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट मिर्च के साथ, जो हमारी इस रेसिपी को आज जायका बढ़ा देगा। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ये रेसिपी है। तो अगर आप कास्ट आयरन के पैन में बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से ये दाल हमारी ग्राइंड हो जाएगी। मैंने दाल को थोड़ा ठंडा कर लिया, उसके बाद देखिए ग्राइंडिंग जार में दाल को मैंने ग्राइंड कर लिया। जब हम प्रेशर कुकर में उबालते हैं तो ये थोड़ी सी चिपचिपी रहती है, जिसके कारण हमें इसके लिए सिलबट्टे का यूज़ करना पड़ता है। तो हमने गुड़ डाल के फिर से ग्राइंड कर लिया। थोड़ा सा इसमें तिल डालेंगे, जो कि यूपी में तिल और नारियल दोनों नहीं डाले जाते, पर थोड़ा सा हम अपनी रेसिपी को स्वाद नया देने के लिए और इसे काफ़ी हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं तिल का। अब हमने घी ले लिया, थोड़ा सा मीठा चावल बनाना है तो मैंने प्लेन चावल बनाकर रखा था, जिसमें से थोड़ा सा चावल निकालेंगे और आधी गुड़ की भेली डाली। सिर्फ दो लोगों के बनाना है, लिए बनाना है, तो गुड़ को हम घी में अच्छे से पिघला लेंगे। आप इसमें थोड़ा सा सौंफ भी डाल सकते हैं, जिससे इस मीठे चावल का स्वाद काफ़ी बढ़ जाएगा। थोड़ा सा पंपकिन सीड डाला है मैंने, जिससे ये हमारी रेसिपी काफ़ी हेल्दी बन सके।
अब इसमें हम चावल डालेंगे। चावल हम बॉयल्ड है तो धीमे धीमे डालेंगे, यानी जितनी चावल की ज़रूरत हो उतना ही हम डालेंगे। गुड़ हमारा अभी गर्म है और बहुत जल्दी कैरमलाइज हो जाता है, गुड़ का स्वाद बदल जाता है तो थोड़ा थोड़ा चावल डालते हुए हम मिक्स करेंगे। चावल पका हुआ है जिससे ये बहुत जल्दी बनकर तैयार होगी। अगर हम एक बार चावल बना लें तो हम काफ़ी रेसिपीज़ अपने बॉयल्ड राइस से बना सकते हैं। तो रसियाव बना रहे हैं तो देखिए किस तरह से हम बना रहे हैं। अभी इसे हमने चावल डाल दिया, अब थोड़ा सा हम दूध डालेंगे, सिर्फ एक ग्लास का थोड़ा सा आधा ग्लास। अब हम डालकर इसे चलाएँगे और आधा ग्लास हम फिर से डाल देंगे, यानी एक ग्लास। एक ग्लास डालने के बाद जो बचे हुए चावल थे उसे भी डाल दिया और ये हमारा पुर बनकर तैयार हो गया, यानी इसका पाउडर। आटा हमने सिंपल गूँथ रखा है, जैसे रोटी वाला आटा गूँथता है, पर ध्यान रखिए कि आटा गूँथते समय ये आटा काफ़ी सॉफ्ट हो, ताकि जब हम लोई बना के इसे मोल्ड करें तो ये अच्छे से मोल्ड हो जाए और जब हम पूड़ी बेलें तो हमारी पूड़ी भी ना फटे और फटाफट पूड़ी तैयार हो गए। पूड़ी को सेम उसी तरह से सेकना है जैसे हम अपने पराठे सेकते हैं। ये हमारी पूरी तरह से तैयार हो गई गुड़ वाली खीर। तो हम इसके अंदर खोया डाल देंगे और खोया डालकर बाद में इसे मिक्स कर देंगे। अब ये खोया वाली खीर तैयार है। थोड़ी सी इलायची डाल दीजिए फ्लेवर के लिए, और आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, पर इस गुड़ वाली खीर में ड्राई फ्रूट्स जनरली डालते नहीं हैं, या हो सकता है पुराने समय से बनता चला या तो इसमें लोगों को के पास तब ड्राई फ्रूट्स थे ही नहीं तो नहीं डालते थे। अब पता नहीं, वैसे मैंने गांव पे देखा है कि हमारे यहाँ ड्राई फ्रूट्स नहीं डाला जाता है, पर मैं डालती हूँ थोड़ा बहुत, पर आज मैंने सिर्फ पंपकिन सीड डालकर ही बनाया है। इस तरह से हमारा रसियाव तैयार हो गया और पूड़ी। इसके साथ आप चाहें तो कोई सब्जी भी सर्व कर सकते हैं, पर ये रसियाव पूड़ी के साथ बहुत ज़्यादा मैच कर सकता है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आती है, देखिए इस पूड़ी को फाड़ते ही देखिए दो टुकड़ों में बट गई, फूली फूली पूड़ी, और नीचे आपको दाल के ये का अच्छे से पेस्ट दिख रहे होंगे। आप दाल पूड़ी और उसके साथ रसियाव का आनंद उठाइए। और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।
आइए फ्रेंड, इसके साथ ही हम आपको बहुत ही हेल्दी पपीता और काले चने की रेसिपी बताते हैं जो बहुत ही हेल्दी होगी और आप ज़रूर इसे बनाकर ट्राई कीजिए।
Thank you.
इस तरह की हेल्दी रेसिपीज़ बनाने के लिए आपको चाहिए पपीता, हरा कच्चा पपीता आप बॉयल कर लीजिए और बॉयल चना।
कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दीजिए या आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं डाल दीजिए, उसमें थोड़ा सा जीरा डालिए या पंचफोरन डालिए, यानी अपनी इच्छा के अनुसार आप इसमें थोड़ा सा चेंज ला सकते हैं। फिर ढेर सारी प्याज डालेंगे और प्याज डालने के बाद प्याज को अच्छे से भूनेंगे। फ्रेंड्स, प्याज डालते समय एक टिप्स है कि आप जब इसमें नमक डाल देते हैं तो प्याज आसानी से गल जाता है और बहुत जल्दी पककर तैयार होता है और जिससे हमारे सब्जी का स्वाद भी बहुत अच्छा होता है। इसलिए अक्सर प्याज, हल्दी, थोड़ी सी मिर्च, जो चीज़ें आपको डालनी है इसी प्याज में डाल दीजिए, ड्राई भून लीजिए। तो इस तरह से जो हमारे सब्ज़ी का स्वाद है वो भी बढ़ जाता है, कुकिंग टाइम कम हो जाती है तो हमारे गैस की भी बचत होती है। धीमे धीमे हम सारी चीज़ें डाल देंगे, थोड़ा सा हींग डालेंगे जिससे हमारी सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत अच्छा होगा। सारे मसाले मैंने घर में पीसा है फ्रेंड्स, पैकेट का मसाला मैं अवॉइड करती हूँ, अक्सर हल्दी भी एक साथ ही पिसवा लेती हूँ और पिसाने के बाद हल्दी को हम गरम करके रख लेते हैं ताकि साल भर तक हमारी हल्दी ख़राब ना हो। इसी तरह से मैं रोस्ट करके धनिया भी पिसाती हूँ फ्रेंड्स, जिससे काफ़ी पैसे की बचत होती है। और साथ ही अभी मैंने करी पत्ता भी डाल दिया है, तड़के में डालना भूल गए थे या कभी-कभी हम तड़के में नहीं यूज़ करते हैं ताकि ये जो जल जाता है तो इसका फ्लेवर अच्छा नहीं होता, स्मेल। और करी पत्ता जब हम प्याज वगैरह डाल दें तब डालें तो ज़्यादा अच्छा होता है। फिर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, अदरक लहसुन का पेस्ट और मिर्च साथ ही या हरी मिर्च डाल दिए, थोड़ा सा ज़्यादा डाल रहे हैं क्योंकि मिर्च थोड़ी कम तीखी है। यानी आप अपनी जो सब्ज़ी बनाएं जितने लोग हैं उसी के हिसाब से आप बना सकते हैं। आधा बड़ा पपीता था जिसे छील कर बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के मैंने बॉईल किया है। और चना जो बचा था हमारा, आज मैंने नाश्ता बनाया था तो चना बॉयल चना बच गया था, तो उसी की रेसिपी मैं मिक्स करके आपको सब्जी बनाना बता रही हूँ। इस तरह से आप सिर्फ चने की भी सब्जी बना सकते हैं जो बहुत ही टेस्टी होगी। फिर पानी डाल के इसे बॉईल कर लीजिए और थोड़ा टमाटर काट के डाल दीजिए तो चने की सब्जी बन जाएगी। पर हम आज इस तरह से बड़े-बड़े काटे हुए देखिए पपीता लिए हैं और ये सब्जी बना रहे हैं। इस सब्जी को आप प्लेन पूड़ी, पराठा, रोटी, दाल चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब इसमें बिल्कुल हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे, इसे सूखा हल्की आंच में बनाएंगे। आप चाहते हैं तो इसी समय टमाटर काट के भी डाल सकते हैं या बाद में।
है ना, बहुत अच्छी सी। थोड़ा थोड़ा इसे प्रेस कर दीजिए ताकि ये थोड़ा सा दब जाए। बहुत ज़्यादा हम इसे नहीं पकाते हैं। जब कुकर में सीटी लगाते हैं तो सिर्फ एक सीटी ही लगाते हैं ताकि पपीता अच्छे से गल जाए। बस ये ना हो कि पपीता मैश ही हो जाए। थोड़ा सा फ्रेंड इसमें ऑलिव ऑयल डाल दिया ताकि ये और हेल्दी हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो। आप चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो मत डालिएगा। इस तरह से फिर हम मैश कर लेंगे और ढक के पकाएंगे। हमारी एकदम टेस्टी सी सब्जी देखिए बनकर तैयार हो गई। हम खड़ा खड़ा इसलिए रखते हैं इसे हल्का बॉयल ताकि अपनी सब्जी को अच्छे से भून सकें। है ना मज़ेदार सी रेसिपी। फ्रेंड, इसमें से आपको कौन सी रेसिपी पसंद आई? शादी में बनने वाली पूड़ी बखीर या पपीते और चने की सब्जी?